पहले हम ये जानने का प्रयास करें कि आखिर तनाव के लक्षण क्या होते हैं। इसके दो तरह के लक्षण होते हैं, एक शारीरिक और दूसरा मानसिक। शारीरिक लक्षण होते हैं यदि आपको सिर दर्द होता हो, यदि आपको कमर में दर्द होता हो, आप जल्दी फटीग्ड, हमेशा थके थके से रहते हो, या आपके शरीर में दर्द होता हो, तो ये तनाव के लक्षण हैं। और इसके मानसिक लक्षण ये है कि आप किसी चीज पे फोकस नहीं कर पाते, आप किसी चीज पे कंसंट्रेट नहीं कर पाते, आपका ध्यान नहीं लगता है चीजों में, आप जो निर्णय लेते हैं आपसे उनमें बहुत सारी त्रुटियाँ होती हैं। यदि आपके साथ ये सब हो रहा है तो इसका मतलब ये है कि आप तनाव से ग्रसित हैं। और इससे पूर्व कि मैं ये बताऊँ कि इस तनाव के स्रोत क्या है और साथ-साथ ये भी बताऊँ कि उनके निस्तारण कैसे किया जा सकता है, सबसे पहले हमें यह समझने का प्रयास करना चाहिए कि ये कुछ मिथक हैं तनाव के बारे में और इन मिथकों को हमें दूर करना है। जो सबसे बड़ा मिथक तनाव के बारे में है वो ये है कि सारा तनाव गलत होता है, अर्थात जो उसकी प्रतिक्रिया होती है, जो उसका हमारे ऊपर प्रभाव पड़ता है, वो हमेशा घातक होता है। ऐसा नहीं है, थोड़ा बहुत तनाव अच्छा भी होता है और उस तनाव को यू स्ट्रेस बोला जाता है, E U S T R E S S, eustress. Eustress वो अच्छा तनाव होता है। तो यदि हम ये देखें कि तनाव और परफॉर्मेंस के बीच में क्या रिलेशनशिप है, इनके बीच ये आप, आपस में कैसे चलते हैं, तनाव और आप कैसा काम करते हैं, तो इसको एक इन्वर्टेड यू शेप में आप समझ सकते हैं कि थोड़ा बहुत यदि तनाव होगा तो आपका परफॉर्मेंस बढ़ेगा, अर्थात आपके कार्य करने की क्षमता बढ़ेगी, लेकिन जैसे ही तनाव एक पॉइंट से आगे चला जाएगा तब आपका जो काम करने की प्रभाव है वो नीचे आता चला जाएगा और आपका जो सक्सेस है, जो सफलता है, वो कम होती चली जाएगी और एक स्थान पे जा करके ये तनाव आपके लिए घातक भी सिद्ध हो सकता है। इसलिए याद रखिए कि जो यू स्ट्रेस है, यू स्ट्रेस वो तनाव होता है जो आपको एक्साइटेड करता है, आपको रोमांचित करता है। जैसे यदि आपका बच्चे का जन्म हो रहा है, यदि आप किसी रोलर कोस्टर राइड पे, आप किसी झूले पे हैं, यदि आप किसी नई जगह यात्रा कर रहे हैं, या आप किसी ऐसे व्यक्ति के साथ शादी करने जा रहे हैं या पार्टनरशिप करने जा रहे हैं जो आपकी पसंद का है, जिसे आप वास्तव में चाहते हैं, तो उस समय भी तनाव उत्पन्न होता है, लेकिन वो यू स्ट्रेस तनाव होता है, अर्थात उसका आपके शरीर पे और आपके मन पे अच्छा प्रभाव पड़ता है और आपके कार्य करने की क्षमता उससे बढ़ जाती है। लेकिन एक मात्रा से अधिक तनाव, इवन इन दिस केस, इस केस में भी, इन परिस्थितियों में भी हमेशा आपके लिए बुरा होगा। तो हमें यह ध्यान करना आवश्यक है कि तनाव बुरा होता है अधिकतर, अच्छा भी हो सकता है, लेकिन वहाँ पे भी एक मात्रा के बियॉन्ड, एक मात्रा के अलावा वो बुरा ही होगा हमारे लिए। दूसरा ये मिथक है कि लोगों को लगता है कि यदि मुझे तनाव है तो उससे मुझे कोई शारीरिक या मानसिक प्रभाव नहीं पड़ेगा, इसका कोई दुष्परिणाम नहीं होगा।
याद रखिए कि बहुत सारे लोगों को हार्ट अटैक, बीमारियाँ इत्यादि जो एकदम से होती हैं, वो इसीलिए होती हैं कि उनके अंदर जो तनाव है उसका उन्होंने निस्तारण नहीं किया है। बहुत दिनों तक आप किसी बात को अपने मन में रखे रहते हैं या आप तनाव से भरे हुए होते हैं और एक दिन उसका परिणाम आपके सामने बहुत ही भयावह रूप से आ जाता है। याद रखिए, यदि आपके मन में तनाव है तो आप उसका निस्तारण करने का प्रयास करिए। यदि आपके मन में तनाव है और आप उसका निस्तारण नहीं कर रहे, पा रहे हैं तो आप किसी से जाके बात करिए, उसको अपने मन में रखिए, उसको अपने मन में कभी मत रखिए। ये ध्यान रखिए कि तनाव को मन में रखना या ये सोचना कि तनाव का मेरे ऊपर कोई प्रभाव नहीं पड़ रहा है, ये कोई बहुत बहादुरी का, कोई बहुत साहस का काम नहीं है, ये आप गलत कर रहे हैं। और इसलिए हमेशा यदि आपके मन में तनाव है तो उसके विषय में परिचर्चा कीजिए, उसके विषय में जाके किसी से पूछिए, अथवा जो आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ वो अपने जीवन में उतारने का प्रयास करिए ताकि उसका निस्तारण हो सके। तीसरा एक जो मिथक है तनाव के बारे में वो ये है कि लोगों को लगता है कि हर व्यक्ति उन्हीं चीजों से तनावग्रसित होता है जिन चीजों से वो स्वयं होते हैं। याद रखिए, हर व्यक्ति अलग-अलग कारणों से तनावग्रसित होता है। जिस कारण से आप तनावग्रसित हो रहे हैं, हो सकता है कि उस कारण से अन्य व्यक्ति ना तनावग्रसित हो रहे हो, और उसी तरह से अन्य व्यक्ति जिस कारण से तनावग्रसित हो रहे हैं, हो सकता है आपका उसके ऊपर कोई प्रभाव नहीं पड़ता हो। और इसमें सभ्यताओं का भी अंतर होता है, आप कहाँ से हैं इसका भी अंतर होता है, आप किस प्रकार की फैमिली से, किस प्रकार के परिवार से आते हैं इसका भी अंतर होता है, आप किस देश से हैं इसका भी अंतर होता है। और इसलिए हमेशा ध्यान रखिए कि हर व्यक्ति अलग होता है, हर देश का जो सभ्यता और संस्कृति है वो अलग होती है, और जिन जिन चीजों से हमें तनाव होता है वो सबके लिए भिन्न भिन्न है। और चौथा, लोगों को यह लगता है कि यदि मेरे अंदर कोई लक्षण नहीं दिखाई दे रहा है, यदि मेरे, मेरा शरीर नहीं थक रहा है या यदि मेरी नींद खराब नहीं हो रही है तो इसका मतलब मेरे अंदर तनाव नहीं है। ऐसा नहीं है। अभी जब हम कोरोना काल में एसिम्टोमैटिक लोगों की बात करते हैं, उसी तरह से तनाव में भी एसिम्टोमैटिक व्यक्ति हो सकता है, अर्थात आपको हो सकता है कि कोई लक्षण दिखाई ना दे रहा हो, पर अंदर ही अंदर कुछ ना कुछ आपके मन में घुटन चल रही है जिसको आपने कहीं मन में दबा दिया है। तो हमेशा आपको अपना ध्यान रखना चाहिए। और अब हम तनाव के स्रोतों के विषय में बात करते हैं। तो इसके लिए जो मेरा एक फेवरेट एक्रोनिम है जो मैं हमेशा आप लोगों को बताता रहता हूं और उसी के द्वारा मैं आपके साथ परिचर्चा करने का प्रयास करता हूं, वो है fire, F I R E. Fire का जो एफ है वो है फियर, अर्थात भय।
भय से तनाव उत्पन्न होता है। और किस चीज के भय से तनाव उत्पन्न होता है? सबसे पहले तो हमारे अंदर जो भय आता है वो आता है पैसे को लेकर के, धन को लेकर के। हमें लगता है कि क्या मेरी जो जॉब है वो रहेगी कि नहीं, जो आजीविका के जो मेरे साधन हैं वो रहेंगे कि नहीं, क्या मेरे पास पर्याप्त धन होगा, होगा कि नहीं, आगे जाकर के क्या होगा, मेरे पास पर्याप्त धन अपने जीवन के लिए, अपने परिवार के लिए जीवन रहेगा कि नहीं, होगा कि नहीं। इस बात से व्यक्ति को तनाव होता रहता है, तो इस पे हमेशा ध्यान रखिए। और यहाँ मैं पैसे को नीचा दिखाने की कोशिश नहीं कर रहा हूँ, मैं धन का अपमान नहीं कर रहा हूँ। हमेशा याद रखिए कि धन वही होता है जो धन कर सकता है, अर्थात धर्म मात्र एक इंस्ट्रूमेंट है, मात्र एक मीन्स है। धन से आप जो करते हैं वो कहीं ज्यादा महत्वपूर्ण है बनस्पत इसके कि आपके पास कितना धन है। धन मात्र एक साधन है। आप साधना क्या चाहते हैं, आपका साध्य क्या है, ये ज्यादा महत्वपूर्ण है जीवन में। जैसा कि महात्मा गांधी ने कहा कि इस पृथ्वी पर हर व्यक्ति की आवश्यकता को पूर्ण करने के लिए पर्याप्त चीजें हैं, लेकिन एक व्यक्ति का भी अगर ग्रीड है, एक व्यक्ति के अंदर भी यदि लोलुपता है, लालच है, तो उसके लिए ये पूरी पृथ्वी भी पर्याप्त नहीं है। इसलिए धन को लेकर के, पैसे को लेकर के कभी भी अपने मन में चिंता ना आने दें, कभी भी इस तनाव को अपने मन में ना लाने का प्रयास करें। दूसरा जो भय हमारे मन में आता है वो होता है असफलता का भय। हमें लगता है हम जो कर रहे हैं कहीं उसमें असफल ना हो जाए, पढ़ाई में कहीं फेल ना हो जाए, नौकरी में कहीं असफल ना हो जाए, किसी कार्य को हमने हाथ में लगाया है, नया उद्योग आरंभ करने जा रहा हूँ, उसमें असफल ना हो जाऊँ। ध्यान रखिए, असफलता हमारे जीवन का एक भाग है। असफलता ही एक सीढ़ी है जिसके ऊपर चढ़ के हम सफलता की ओर बढ़ सकते हैं। आपके जीवन में यदि आप 10 काम करते हैं तो एक दो में आप असफल होंगे ही। यदि मैं 10 निर्णय लेता हूँ तो उसमें से एक दो निर्णय गलत होंगे ही, कुछ अशुद्धियाँ रहेंगी ही। पर इसका यह मतलब नहीं है कि मैं निर्णय लेना बंद कर दूँ, इसका यह मतलब नहीं है कि मैं कार्य करना बंद कर दूँ। याद रखिए, आप सही मायने में असफल तब होते हैं जब आप प्रयास करना बंद कर देते हैं। इसलिए इस बात को ध्यान में रखिए कि असफलता बुरी चीज नहीं है, किसी कार्य में असफलता बुरी चीज नहीं है, असफल होना बुरी चीज है। और असफल आप तभी होते हैं, जैसा कि मैंने बोला, जब आप निरंतर प्रयास करना बंद कर देते हैं। यदि आप मेहनत करते जाएँगे, एक बार हो सकता है असफलता आपको हासिल हो, दूसरी बार हो सकता है असफलता हासिल हो, परंतु यदि आपके मन में निश्चय दृढ़ है तो सफलता निश्चित रूप से आपके कदम चूमेगी। यह मात्र समय की बात है। इसलिए असफलता से अपने मन को तनावग्रसित ना होने दें।
तीसरा जो एक तनाव का कारण कभी-कभी बन जाता है और ये थोड़ा विचित्र है, वो होता है सफलता का। कभी-कभी हम जब बहुत सफल बन जाते हैं तो भी हम तनावग्रसित हो जाते हैं, क्योंकि हमको लगता है कि अब हमारे आसपास के लोगों की अपेक्षाएँ हमसे बढ़ गई हैं और हमें उन अपेक्षाओं पे हमेशा खरे उतर करके दिखाना पड़ेगा। ध्यान रखिए कि ये जो सफलता है ये आपकी आँखों में होनी चाहिए। दूसरे व्यक्ति आपके विषय में क्या सोच रहे हैं, दूसरे व्यक्ति आपसे क्या अपेक्षा रखते हैं, इसका आपसे कोई लेना देना नहीं है। दूसरों से अपने सुख को लेने का प्रयास मत करें। यदि आप जो कर रहे हैं आप उससे सुखी हैं, आप उससे संतुष्ट हैं और अपना सर्वस्व आप अपना उसमें डाल रहे हैं, तो आपको सफलता हमेशा मिलती ही रहेगी। सफलता से मत डरिए, इस बात से डरिए कि आप कहीं ऐसा तो नहीं है कि पूर्ण प्रयास नहीं कर रहे हैं। मात्र इस बात से आपको भयभीत होना चाहिए और किसी से नहीं, और इसलिए सफलता से भी कभी मत डरिए। और जो चौथा भय और आखिरी भय जो होता है वो हम लोगों को कुछ घटनाओं से होता है। जैसा मैंने बोला कि कभी-कभी व्यक्ति यदि शादी करने जा रहा है और उसके दिमाग में थोड़ी अनिश्चितता है कि वो किससे शादी कर रहा है या क्या होगा आगे, जो गृहस्थ जीवन है वो सही होगा कि नहीं, ये सब घटनाओं से व्यक्ति को हम कुछ-कुछ तनाव होने लगता है। तो इसमें हमेशा ध्यान रखिए कि जो चीज आपके हाथ में नहीं है वहाँ जाने का कोई मतलब नहीं है। जो हमारा जीवन है वो वर्तमान में है, तो हमेशा अपने आप को वर्तमान में रखने का प्रयास करिए और यदि आप अपने आप को वर्तमान में रखेंगे तो आपके अंदर तनाव नहीं आएगा। और एक घटना जिसके वजह से व्यक्ति बहुत अधिक तनावग्रसित होता है वह है मृत्यु, चाहे स्वयं की मृत्यु को लेकर के या अपने आसपास किसी परिजन, किसी सगे संबंधी की मृत्यु को लेकर के। मृत्यु एक वास्तविकता है और यहाँ पे मैं थोड़ा सा आपको दर्शन समझाना चाहूँगा, क्योंकि उस दर्शन के बिना इस बात को मैं कभी भी आपके सामने ठीक तरह से नहीं ला सकता हूँ। देखिए, किसी की यदि मृत्यु होती है, यदि किसी सगे संबंधी की मृत्यु होती है तो उसका दुख तो होता ही है, लेकिन हमें यह समझना चाहिए कि यह शरीर नश्वर है, इसको मृत, इसकी मृत्यु होनी ही है। लेकिन उसके साथ-साथ यदि हम यह भी समझें कि ये जो हमारी आत्मा है ये अमर है, तो आप इस विषय को यदि किसी की मृत्यु हो जाती है इसको समझ भली भांति से समझ सकते हैं, इसको अधिक अच्छे से समझ सकते हैं। याद रखिए कि ये जो आत्मा है ये अमर है। गीता में लिखा हुआ है, नैनम छिंदंती शस्त्राणि, शस्त्र इसके अंदर छेद नहीं कर सकते हैं, छेद नहीं कर सकते हैं। नैनम दहति पावकः, अग्नि इसे जला नहीं सकती है। न चैनम क्लेदयन्ते आपो, पानी इसे गीला नहीं कर सकता है। न शोषयति मारुतः, हवा इसे शुष्क नहीं कर सकती है। ऐसा हमारी आत्मा होती है। तो आत्मा हमेशा ही अमर होती है। तो याद रखिए कि आपके जो परिजन हैं उनकी आत्माएँ अमर हैं और उनकी जो स्मृतियाँ हैं वो आपके साथ हमेशा रहेंगी। और इसलिए इसको लेकर के अपने मन में किसी भी ग्रंथि को ना आने दें, अपने मन में किसी तनाव को अधिक बढ़ने ना दें। तो ये तो हुआ एफ अर्थात फियर। दूसरा जो आई है वो है इनएक्शन अर्थात अकर्मण्यता। बहुत बार हम लोग किसी चीज के ऊपर ध्यान नहीं देते हैं। मेरी अपना जो शोध है उसमें एक चीज ये आई है कि जो हमारे दिमाग में जो कॉन्फ्लिक्ट आती है, हमारे दिमाग में जो तनाव की स्थितियाँ आती है, हमारे दिमाग में जो टेंशन आते हैं, वो उन छोटी-छोटी चीजों से आते हैं जो संभवतः आपके जीवन में रोजमर्रा का हिस्सा बन गए हैं। जैसे उदाहरण के तौर पे यदि आप ऐसी जगह काम करते हैं या ऐसी जगह रहते हैं जहाँ बहुत आवाज आती है, बहुत ज्यादा नॉइज है, मान लीजिए आपके घर के आसपास कोई रेल की पटरी है और वहाँ से रोज आवाज आती रहती है, या आपका घर ऐसी जगह पे है जहाँ पे बहुत ज्यादा ट्रैफिक चलता रहता है, या आप बड़े छोटे से एक क्यूबिकल में काम करते हैं, या आप ऐसी जगह पे हैं जहाँ पे बहुत गर्मी होती है या बहुत ज्यादा सर्दी होती है, या कभी-कभी इस बात से भी तनाव बढ़ जाता है यदि आप ऐसे स्थान पे काम करते हैं या ऐसे स्थान पे रहते हैं जहाँ पे लाइट अर्थात रोशनी पर्याप्त नहीं है। तो आपको एक काम करना चाहिए, आपको एक जर्नल बनाना चाहिए अर्थात एक डायरी बनानी चाहिए और उस डायरी में आप अपने आप से चार प्रश्न करिए। और ये डायरी बनाना बहुत ही महत्वपूर्ण है और आप लोग एकदम अभी ही एक कागज कलम निकालिए और उसके ऊपर लिखिए। सबसे पहले ये लिखिए कि व्हाट कॉज्ड यू stress, आपको आखिर तनाव आया तो वो कैसे आया, किस चीज से आया, वो क्या किसी व्यक्ति से आया, क्या किसी वस्तु से आया, क्या किसी स्थान से आया, किसी अन्य जीव से आया, या इनका कोई कॉम्बिनेशन था, मिला-जुला कोई स्वरूप था इनमें से दो, तीन अथवा चार चीजों का जिनकी वजह से आपको तनाव आता है। दूसरा चीज आप ये लिखिए कि इसके बाद जब आपके मन में तनाव आया तो आपको कैसा महसूस हो रहा था, आप क्या क्रोधित हो रहे थे, आप क्या बहुत दयनीय स्थिति में आ गए थे, आप क्या इरिटेटेड हो गए थे, आपको जल्दी से गुस्सा आ रहा था, या आप दुखी हो गए थे। तो किस तरह की भावना, आपका भावनात्मक, आपकी भावनात्मक प्रतिक्रिया क्या थी उस व्यक्ति, वस्तु, विषय के प्रति, उसको लिखिए। तीसरा लिए ये लिखिए कि आपने क्या किया, आपने क्या किया जिससे आपको लाभ मिला उस समय जो भी आपने किया हो। और चौथा ये लिखिए कि क्या ये बार-बार करने से आपको निरंतर लाभ मिलता रहा है।
जब आप एक इस तरह की डायरी बना लेंगे तो आपको स्वयं ही काफी सारे प्रश्नों के उत्तर मिलने लगेंगे। आपको पता चलेगा कि हो सकता है कि कोई ऐसी वस्तु है या कोई ऐसी व्यक्ति है या कोई ऐसा स्थान है जिसकी वजह से आपको लगातार इरिटेशन हो रही है, जिसकी वजह से आप तनाव से ग्रसित हो रहे हैं। और एक बार जब आप उसके रूट कॉज पे पहुँच जाते हैं, आप उसकी जड़ तक पहुँच जाते हैं, तब उसको आप समूल नष्ट कर सकते हैं, समूल हटा सकते हैं, अपने आप को तनाव मुक्त कर सकते हैं। तो ये था फायर का एफ और आई। फायर का जो आर है वो है रिलेशनशिप इश्यूज, रिलेशनशिप इश्यूज अर्थात हमारे संबंध। और वो संबंध दोनों जगह, चाहे वो हमारा जो कार्य करने का जो हमारा ऑफिस है वो संस्थान हो, चाहे वो हमारा घर हो, कभी-कभी जो हमारी रिलेशनशिप है, जो हमारे संबंध हैं, चाहे वो हमारे सहकर्मियों से हो, चाहे वो हमारे घर के लोगों से हो, वो भी हमारे अंदर एक तनाव लेकर के आ जाते हैं। तो इसमें हमेशा ये ध्यान रखिए कि यदि आपको अपने कार्यस्थल पे तनाव आ रहा है तो ये जानने का प्रयास करिए कि वो कार्यस्थल पे तनाव क्यों आ रहा है। क्या इसलिए आ रहा है क्योंकि बहुत राजनीति चलती है, गंदी तरह की राजनीति चलती है आपके कार्यस्थल पे? और यदि ऐसा होता है तो आप समझने का प्रयास करिए कि आप किस तरह से लोगों को इन्फ्लुएंस कर सकते हैं और लोगों को आप इन्फ्लुएंस कैसे कर सकते हैं, लोगों को प्रभावित कैसे कर सकते हैं, लोगों को प्रोत्साहित कर, कैसे कर सकते हैं। इस पे मैंने एफबी लाइव पे पूर्व में एक सेशन दिया हुआ है। और जहाँ तक घर में तनाव की बात आती है तो अधिकतर मैंने ये देखा है कि लोग तब तनावग्रस्त हो जाते हैं जब वो किसी और का गिल्ट अपने सर पे लेने ले, लगते हैं। अर्थात कुछ भी अगर हो रहा हो, वो हो रहा हो किसी और कारण से, लोग उसको अपने सर पे लेने का प्रयास करते हैं। और कभी-कभी आपके घर वाले संभवतः आपको शर्मिंदा करने का प्रयास करते हैं। जैसे मान लीजिए अगर आप काम करते हैं तो हो सकता है कि आपके घर में या आपके आसपास को कोई व्यक्ति बोले, अरे आप बच्चों का ध्यान नहीं देते, पूरा समय तो आपका काम पे चला जाता है। खासकर महिलाओं के साथ ये ज्यादा होता है कि उनको लोग शर्मिंदा करने का प्रयास करते हैं। और इसके लिए मेरा आपसे ये आग्रह है कि मैंने एक बार पहले भी बात करी थी इन्वर्टेड पिरामिड की। आप हमेशा जीवन में इन्वर्टेड पिरामिड का पालन करिए। इन्वर्टेड पिरामिड का अर्थ होता है, लोग आपको साधारणतः कहेंगे कि परिवार के लिए अपने आप को सैक्रिफाइस कर दो, अपने आप को न्यौछावर कर दो, देश के लिए परिवार को न्यौछावर कर दो। मैं बोलता हूँ आप इस इन्वर्ट इस पिरामिड को उल्टा कर दीजिए। सबसे पहले आप अपना ध्यान रखिए, सबसे पहले आप अपने आप को खुश रखिए, सबसे पहले आप अपने आप को स्वस्थ रखिए, सबसे पहले आप अपने आप से प्रेम करना सीखिए। क्यों? क्योंकि याद रखिए आप दूसरों को वही दे सकते हैं जो आपके पास स्वयं है।
यदि आपके पास धन नहीं है तो आप धन बांट नहीं सकते। यदि आप स्वयं प्रसन्न नहीं है तो आप दूसरों को प्रसन्न नहीं कर सकते। यदि आप स्वयं स्वस्थ नहीं हैं तो आप दूसरों का ध्यान नहीं दे सकते। यदि आप स्वयं से प्रेम नहीं करते हैं तो आप दूसरों से भी प्रेम करने की क्षमता अपने अंदर नहीं ला करके आ सकते। इसलिए लोगों की बात को बिल्कुल नकारते हुए उनको अनसुना करिए, अपना ध्यान रखिए, अपनी खुशी का ध्यान रखिए और एक बार जब आप खुद सशक्त बन जाएँगे या बन जाएँगी तो आप दूसरों का ध्यान बेहतर रूप से रख सकते हैं। और आखिरी जो ई है हमारा फायर का ई, वो है एनवी, अर्थात ईर्ष्या। कभी-कभी हम इस बात से तनाव में आ जाते हैं क्योंकि हम दूसरों के साथ अपने आप को कंपेयर करने लगते हैं। हम दूसरों के साथ अपनी तुलना करने लगते हैं कि अरे उसके पास मेरे से अधिक पैसा है, मेरे पास उतना पैसा नहीं है, मेरे पास इतने संसाधन नहीं है। हमेशा ध्यान रखिए कि जीवन में आपके जो भी चीजें हों उनको दो भागों में बांटिए, एक जिनके ऊपर आपका नियंत्रण है और दूसरा जिनके ऊपर आपका नियंत्रण नहीं है, जो बाह्य हैं। और जो चीजें बाह्य हैं जिनके ऊपर आपका नियंत्रण नहीं है, प्रयास करिए कि आप उनके ऊपर ज्यादा समय ना लगाएँ, क्योंकि उनके ऊपर समय लगाना आपके समय का दुरुपयोग है, वो बेकार है। जिन चीजों के ऊपर आपका नियंत्रण है उनके ऊपर समय लगाएँ, उनको समझने का प्रयास करें। जैसे अभी हम यदि कोविड संक्रमण की बात करें तो ये कोविड संक्रमण कैसा है, कब तक चलेगा, वैक्सीन कब तक आएगी, हमारे इस पे कोई नियंत्रण नहीं है, इसलिए उसके ऊपर बुद्धि लगाना हमको तनावग्रसित अवश्य करेगा। लेकिन हमारे हाथ में क्या है? हमारे हाथ में यह है कि हम मास्क पहन के जाएँ। हमारे हाथ में यह है कि हम एक फिजिकल डिस्टेंसिंग, जो छह गज की दूरी की बात की जाती है, हम वो छह गज की दूरी बना के रखें। हमारे हाथ में यह है कि अपने हस्तों का प्रक्षालन करें, समय-समय पे अपने हाथों को सैनिटाइज करते रहें, हस्त प्रक्षालन करते रहें। तो जो हमारे नियंत्रण में चीजें हैं, यदि हम उनके ऊपर ध्यान डालेंगे तो हम तनावग्रसित नहीं होंगे। तो ये जो मैंने फायर की बात की, F I R E, fear अर्थात भय, इनएक्शन अर्थात अकर्मण्यता, आर अर्थात रिलेशनशिप इश्यूज अर्थात संबंध, और ई अर्थात एनवी ईर्ष्या, यदि हम इन पे नियंत्रण करेंगे, इन स्रोतों को जान लेंगे, तो हम एक तनाव मुक्त जीवन जी सकते हैं। मैंने आज अधिक समय ले लिया है, तीन बज के बाईस मिनट हो रहा है।